नमस्कार दोस्तों, पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं अमेरिका में हो रहे चुनावी घमासान में। जिस तरह से लड़ाई हो रही है वहां कमला हैरिस और डोनाल्ड ट्रंप के बीच अगले राष्ट्रपति पद के लिए, वह बहुत दिलचस्प है। वैसे भी यह चुनाव बहुत मानीखेज है क्योंकि पहली बार वुमेन ऑफ कलर, जी हां, कमला हैरिस को ऐसे ही डिफाइन किया जाता है अमेरिकी politics में, वह एक दावेदार हैं। आज तक अमेरिका के इतिहास में कोई महिला राष्ट्रपति नहीं बन पाई है। पिछले से पिछली बार यानी जब डोनाल्ड ट्रंप बने राष्ट्रपति, उस समय उन्हें टक्कर दी थी हिलरी क्लिंटन ने, लेकिन वह हार गई थी। हालांकि popular votes उनको ज्यादा मिले थे। इस बार कमला हैरिस जिस तरह से कमान उन्होंने संभाली है और जिस तरह से उनके पक्ष में माहौल बन रहा है, उससे देख के लगता है कि उनके पास बढ़त है। खास तौर से जो डिबेट्स हो रही हैं, उन डिबेट्स में Donald Trump below the belt जिस तरह से वार कर रहे हैं, कुत्ते बिल्ली खाने की बात कर रहे हैं और कमला हैरिस को एक वुमेन ऑफ कलर होने की वजह से नीची निगाह से और नीची भाषा का इस्तेमाल करके उन्हें डिग्रेड करने की कोशिश कर रहे हैं। इसने बड़े पैमाने पर एक सवाल पेश किया है कि अमेरिका में, अमेरिकी राजनीति में क्या इस बार कुछ चेंज होगा या फिर उसी तरह से राजनीति मर्दवादी बनी रहेगी। दूसरा अहम सवाल है कि जो अमेरिकी politics है, जिस तरह से डेमोक्रेट्स हैं एक तरफ जिसके रिप्रेजेंटेटिव हैं कमला हैरिस और उस तरफ है रिपब्लिकन्स जिनके रिप्रेजेंटेटिव है डोनाल्ड ट्रंप, इन दोनों की जो नीतियां हैं, खासतौर से विदेश नीति, क्या उसमें कोई बड़ा परिवर्तन होता है या नहीं? इन तमाम मुद्दों पर चर्चा हम करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ के साथ। तो प्रबीर, चलते हैं सीधे नक्शे की ओर, क्योंकि यह नक्शा बहुत बता रहा है। 50 राज्य हैं अमेरिका में, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, और यहाँ पे जो लड़ाई है डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन के बीच, यह बहुत पेचीदा वाली है, कॉम्प्लेक्स है जो पूरी लड़ाई है। जो popular votes हैं उनके इतर जो Electoral colleges के वोट्स होते हैं वह अहम भूमिका अदा कर रहा है। यहाँ पे जो दो कलर्स हमने इस्तेमाल किए हैं, ये जो नक्शा है उसमें नीला डेमोक्रेट्स के लिए यानी कमला हैरिस और जो लाल है वो रिपब्लिकन्स के लिए यानी डोनाल्ड ट्रंप।
वो एक्चुअली उनके यहाँ यही दो कलर्स इन दो पार्टियों में चलती है, हमने इस्तेमाल नहीं किया, उनकी कलर्स है।
जी। हम्म जी।
थोड़ा सा अजीब लग सकता है क्योंकि रेड दुनिया में वामपंथी समझी जाती है, वहाँ पर रेड रिपब्लिकन है और ब्लू जो है वो डेमोक्रेट्स है। तो ये एक मैं कहूँगा कि एक फर्क है दुनिया और अमेरिका के बीच में कलर्स को लेके राजनीति में।
जी।
आपने जो कहा कि काफ़ी पेचीदा इशू है, इलेक्टोरल कॉलेज क्या है अमेरिका में और पॉपुलर वोट क्या है। पिछले बार पिछले बार नहीं, उसके भी पिछले बार हिलरी क्लिंटन को पॉपुलर वोट मिला था, पर ट्रंप जीते थे क्योंकि इलेक्टोरल कॉलेज जो है वो उसमें जीत गए थे। अभी भी पॉपुलर वोट हैरिस के पक्ष में लग रहा है, पर इलेक्टोरल कॉलेज जो है अभी भी उस पर कोई निष्कर्ष उसमें करना मुश्किल है। अगर आप देखें क्या क्या इस कलर से जो एक हमने साइट से लिया हुआ है 270 टू विन डॉट कॉम करके है, तो दिखाता 270 पहुंचने के लिए पार्टियों को कौन कौन सा स्टेट में क्या क्या करना पड़ेगा। देखेंगे जो फर्म रिपब्लिकन है उनको 125 इलेक्टोरल कॉलेज की वोट है, कह सकते वो खतरे में नहीं है।
जी।
डेमोक्रेट से उससे ज़्यादा है, एक सौ वन एटी वन है, ज़्यादा है।
181
पर अगर देखें नेक्स्ट जो कलर है जिसपे लीड लगता है इस वक्त रिपब्लिकन की है, तो उनका 94 में उनका लीड है, लगता है नैरो लीड है पर लीड है, और 44 जो है वो डेमोक्रेट्स की लीड है। अगर दोनों को सम कर देते हैं तो फर्क जो है पाँच की रह जाती है, करीब ना के बराबर, कड़ी टक्कर।
जी, कड़ी टक्कर।
तो अब जो सवाल होता है ग्रीन वाले क्या है?
जी।
ग्रीन वाले वो है जो अभी भी जिसको बैटल ग्राउंड स्टेट्स कहते हैं, इधर से उधर जा सकते हैं।
जी।
और उसमें जो सबसे बड़ा है 19 वोट पेंसिल्वेनिया का है, वहाँ पर कमला हैरिस की जीतने की चांस थोड़ा ज़्यादा है इस वक्त।
जी।
आज की जो परसेंटेज ऑफ एरर को छोड़ दीजिए, जो अभी एग्जिट पोल तो नहीं है पर अभी जो ओपिनियन पोल निकल रहा है उससे लग रहा है थोड़ा सा उनका पलड़ा भारी है, पर है कांटे की टक्कर इन सब जगहों पे।
वो तकरीबन 93 वोट्स पड़ते हैं टोटल जो अभी अनडिसाइडेड हैं।
अनडिसाइडेड है, और उसको अगर 44 जोड़ भी दे तो अभी भी करीब करीब 45-50 वोट बचेगा, जिसके तहत ही जो भी कैंडिडेट होगा वो मेजॉरिटी हासिल कर पाएंगे। तो इसीलिए ये 93 से जो स्टेट्स की इलेक्टोरल कॉलेज है सबसे अहमियत ये रखती है। और आज के तारीख पे अभी डिबेट हुआ है, उस पर लोगों ने कहा कि हैरिस ने जीता है, ट्रंप की परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं रही, उस पर आपने कहा कि बाद में आएंगे। पर ये जो तस्वीर है ये है कि अभी भी चुनावी टक्कर काफ़ी करीबी है और अभी भी पाँच नवंबर तक कुछ भी हो सकता है, पर ये समझना कि क्योंकि व्यूअर्स को कमला हैरिस की परफॉर्मेंस ज़्यादा पसंद आई, उससे चुनाव में बहुत भारी फ़र्क पड़ेगा, ये सोचना गलत होगा।
जी।
क्योंकि यहाँ पर लगता है जिस तरह से पोलराइजेशन है, बहुत ज़्यादा फ्लोटिंग वोट इस वक्त अमेरिका में नहीं है, लगता है।
यानी आप कहना चाह रहे हैं कि जो एक पब्लिक परसेप्शन बन रहा है और ख़ास तौर से जिस तरह से टीवी डिबेट्स में बातचीत चल रही है, दिखाया जा रहा है, और ख़ास तौर से जो अभी डिबेट हुई टीवी चैनल पर, जिसमें साफ साफ दिखाई दे रहा था कि ट्रंप बैकफुट पे गए, फैक्ट चेक हुआ, पांच पांच बार फैक्ट चेक हुआ, और जिस तरह से उन्होंने कुत्ते बिल्ली वाली बात कही कि जो अगर कमला हैरिस जीत जाएंगी तो यहाँ से बाहर से जो लोग आए हुए हैं प्रवासी, वो हमारे कुत्ते बिल्ली भी खा जाते हैं, और वहाँ पर मॉडरेटर ने रोका और बताया कि आप गलत बोल रहे हैं, इस तरह की चीज़ें नहीं होती हैं। तो यह भी तो एक दूसरे ढंग की तस्वीर दे रहा है, इससे क्या प्रभावित नहीं होगा अमेरिका का वोटर?
वोटर प्रभावित किससे होता है, हम और आप जानते हैं कि चाहे गलत हो चाहे सही हो, वो सवाल नहीं होता। साथ ये भी होता है कि उनकी रुझान किस तरह की है, आइडियोलॉजिकल रुझान को किस तरह की है, और ये ट्रंप गलत हो सही हो, मेरा रिप्रेजेंटेटिव है, ये अगर कोई माने तो गलत हो सही हो तो वही वोट करेगा। तो इसीलिए ये सोचना कि ट्रंप बहुत सारे गलत तथ्य पेश करते हैं, उससे उनकी वोटिंग बेस पे ख़ास फ़र्क तो हमने पड़ते हुए देखा नहीं है। तो ये जो चीज़ें हैं ये दिखा रहा है कि पोलराइज्ड पब्लिक है वहाँ पे, और ट्रंप की जो सपोर्ट बेस है उसमें ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता ट्रंप क्या बोलता है नहीं बोलता है, इन चीज़ों पे उनका इमोशनल लगाव ट्रंप के प्रति है, क्योंकि एंटी इमिग्रेंट है, अमेरिका को फिर बड़ा कर देंगे ये कहते हैं, और उनको लगता है कि ये जो आज की तारीख पे जिसको कहते हैं एक वोक politics अमेरिका में चला है, उनके खिलाफ भी एक ऑपोजिशन जो है वो ट्रंप उसको रिप्रेजेंट करता है, ये भी लग रहा है। ख़ास तौर से जो रेड बेल्ट है जो बहुत बड़ा देखेंगे इलाके में बहुत बड़ा है अमेरिका में, और जो ब्लू बेल्ट है छोटा है, हाईली पॉपुलेटेड है।
जी, हम्म,
यहाँ पर जो जनता बैठी हुई है, जनता रहती है ब्लू बेल्ट में, ये ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, मिडिल क्लास है, अर्बन शहरी जनता ज़्यादा है, और ये जो एग्रीकल्चरल कहें, खेती करते हैं, पशुपालन करते हैं, ऐसे लोग ज़्यादा हैं। तो यहाँ पर कंजर्वेटिव अमेरिकन्स की ये गढ़ है,
जिसे पॉपुलर वोट में वाइट ट्रैश बोलते हैं, वाइट मेल ट्रैश कहा जाता है कि भाई पुरुषवादी सोच भी यहाँ ज़्यादा है, और कमला हैरिस या इससे पहले हिलरी क्लिंटन के पक्ष में नहीं जाएंगे वो।
ये शब्द इस्तेमाल करके ही एक वोक politics के खिलाफ इनमें ओपिनियन बिल्ड कर दिया कर दिया है कि हमको वाइट ट्रैश कहते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं डिविजन्स अलग तरीके के प्ले करता है इमोशंस पे। तो इमोशंस और लॉजिक ये अलग अलग चीज़ें हैं, ये हमने भी चुनाव में देखा है। तो इसीलिए अमेरिका के इस चुनाव में देखना पड़ेगा कितने लोग स्विंग कर सकते हैं, इधर से उधर जा सकते हैं, उनकी संख्या कितनी है। और इसीलिए मान के चल रहे हैं कि पेंसिल्वेनिया में जहाँ पर टक्कर काफ़ी क्लोज है कमला हैरिस की, वहाँ पर शायद बेस्ट चांस है उसको अगर वो अपने तरफ कर सकती है। और भी है, दूसरी जगह भी है, ऐसा नहीं कि सिर्फ इसी से है, पर ये इनके लिए अच्छा है। मिशिगन भी हो सकता है।
हाँ, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो अभी स्विंग स्टेट्स में है उसमें सबसे ज़्यादा Electoral कॉलेज के वोट्स जो हैं उन्नीस हैं वहाँ पर।
उन्नीस है वहाँ पे। वहाँ पर नॉर्थ कैरोलिना हो, जॉर्जिया हो और ये है मिशिगन, इनमें भी वोट्स बहुत पीछे नहीं है इसकी।
मिशिगन।
तो इन चार स्टेट्स डिसाइड करेगी चुनाव का परिणाम क्या होगा, लगता है इस वक्त। तो अभी भी जो डिबेट हुई है उसके बाद खास ओपिनियन पोल हमने देखा नहीं है, तो वो इस हफ्ता ओपिनियंस पे क्या असर पड़ गया इसकी वो पता चलेगा। ये बात तो सही है, डिबेट के वजह से तीन चार परसेंट इधर से उधर हो सकता, तीन चार परसेंट फर्क पड़ेगा, पर दो परसेंट इधर से उधर हुआ मतलब चार परसेंट फर्क जो पड़ता है चार परसेंट।
जी।
और टेलर स्विफ्ट ने इसको इनको इंडोर्स किया, सबसे पॉपुलर सिंगर है दुनिया में इस वक्त।
सिंगर हैं। हम्म।
तो ये सब देखते हुए लगता है कि मोमेंटम कुछ हद तक हैरिस के पीछे स्विंग किया है, जो कि बाइडेन की जो जो डिबेट का परिणाम था उस पर पूरी तरह से बाइडेन अपना मोमेंटम खो दिया था और ट्रंप जो है उसमें काफ़ी आगे चले गए थे।
हम्म। खो चुके थे। हम्म। एक काल्पनिक सवाल आपसे मैं पूछती हूँ कि अगर मान लीजिए कमला हैरिस जीतती हैं, बनती हैं पहली महिला राष्ट्रपति अमेरिका की, तो दुनिया की politics में उसका क्या असर पड़ेगा? क्या ट्रंप और कमला हैरिस को अगर हम वर्ल्ड politics में एनालाइज करें तो आप क्या फ़र्क देखते हैं? बुनियादी फ़र्क कुछ होगा?
बड़ा कठिन प्रश्न है, क्योंकि ट्रंप जब आता है एक अनगाइडेड मिसाइल जैसा है, वो किधर दागेगा किधर जाएगा उसका हिसाब करना बड़ा मुश्किल है। तो उसमें फ़ायदे भी है, नुकसान भी है। फ़ायदा ये था कि उन्होंने नॉर्थ कोरिया के साथ बातचीत की थी जो कोई अमेरिकन प्रेसिडेंट नहीं कर रहा था। नुकसान ये भी है उससे कुछ निकला नहीं, और इसराइल के साथ गए पूरी तरह से, सैंक्शंस लगाए अमेरिका ने चीन के ऊपर उस वक्त, जिससे अभी भी उनकी इकोनॉमिक क्राइसिस जो है अभी भी बरकरार है।
जी।
जो सोचे थे कि चीन को हम दबा के दबा के उनको मनवा लेंगे, जो हम चाहते हैं, दादागिरी करेंगे, वो नहीं हुआ।
बाहर कर देंगे, हाँ, दबा देंगे। हम्म।
ये बात है कि जंग जो यूक्रेन की है, ये ट्रंप के दौरान नहीं हुआ था, ये शुरू हुआ था बाइडन के टाइम पे।
बाइडन के दौरान।
पर यह भी सही है कि रिपब्लिकन्स भी जंग किए हैं, जॉर्ज बुश इराक में, तो अफ़गानिस्तान में दोनों एक साथ थे इसमें।
इराक,
तो ये सब देखते हुए अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी में क्या होगा बताना मुश्किल है।
फिलिस्तीन को लेकर कुछ चेंज हो सकता है क्या?
मुझे नहीं लगता कि दोनों में ख़ास फ़र्क है फ़िलिस्तीन को लेकर, पर यह है जैसे मैंने कहा ट्रंप अनगाइडेड मिसाइल है, तो क्या करेगा नहीं करेगा कोई भरोसा नहीं है। वो कह सकता है बहुत ज़्यादा पैसा हमारा वहाँ लग रहा है, हम इसको कम कर देंगे, ये भी कह सकता है। ये भी कह सकता है क्योंकि वो काफ़ी इसराइल के पक्ष में थे, उनकी राजधानी जो है जेरूसलम में शिफ्ट करने में ट्रंप का क्या कहेंगे उसके पीछे हाथ था, योगदान था।
काफी योगदान था। हम्म हम्म
उन्होंने इसराइल और दूसरे अरब मुल्कों में बीच बचाव, इब्राहिम रिकॉर्ड अकॉर्ड्स के नाम पे बीच बचाव कर रहे थे। तो इसराइल के इशू पे चाहे ट्रंप हो चाहे हैरिस हो, उसमें ख़ास फ़र्क अभी नज़र नहीं आ रहा है। और ख़ास तौर से डेमोक्रेट्स के अंदर एक फ़िलिस्तीन के पक्ष में कुछ लीडर्स हैं, पर उनकी आवाज़ भी एकदम नज़रअंदाज किया जा रहा है।
हम्म हम्म। जो हमने तब देखा था जब वहाँ नेतन्याहू को बुलाया था, कुछ लोग अपने दिखा रहे थे कि जेनोसाइड चल रहा है, ये सारे छोटे छोटे, लेकिन वो कोई वोकल तो नहीं था प्रोटेस्ट।
उनका वेट नहीं है। डेमोक्रेटिक पार्टी के कंट्रोल जो है अभी भी जो इसराइल के पक्ष में है उन्हीं के साथ है।
जी।
तो ये दोनों पार्टियों में, ये नहीं कि सिर्फ डेमोक्रेटिक पार्टी में है, दोनों पार्टी इन इसराइल के इशू पे करीब करीब एक ही स्वर से बोलते हैं।
और इसी क्रम में अगर हम सोचें कि भारत के लिए कौन बेटर होगा, और यह सवाल बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि भारत एक समय ट्रंप के साथ जा चुके हैं। जब ट्रंप जिस चुनाव को हार गए उस समय हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तकरीबन ट्रंप के साथ अलाइन किए हुए दिखाई दिए थे और उसके बाद ट्रंप हार गए। आज की तारीख में आप भारत के जो प्रवासी हैं, क्योंकि एनआरआई काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं, उनकी भूमिका कहाँ देखते हैं लाल और नीले के बीच?
एक वक्त था कि इंडियन वहाँ पर जो वोटर था वो पूरी तरह से डेमोक्रेट था। ट्रंप आने के बाद और इंडिया में बीजेपी की जीत के बाद एक सेक्शन वहाँ पर रिपब्लिकन्स के पास पहुँचे, अभी भी हैं।
पर अभी भी बल्क ऑफ इंडियन जो पहुँच रहे हैं इमिग्रेशन वगैरह इश्यूज पे ट्रंप के साथ नहीं है। तो इसीलिए अभी भी इंडियन वोटर्स जो है मेरे ख्याल से बल्क अभी भी डेमोक्रेटिक पार्टी को इस बार वोट देंगे। पर एक काफ़ी बड़ा सेक्शन है जो अपने आप को हिंदुत्व के साथ जोड़ता है और वो सोचता है कि ट्रंप शायद हमारे लिए बेहतर है, वो उधर हो सकते हैं। पर मुख्य तौर पे इंडिया की politics और हमारा जो वहाँ पर अमेरिका में बैठे हुए हैं हमारे भाई लोग हैं, वो एक नहीं है। तो इसे बिल्कुल अलग है।
दोनों अलग हैं।
वो अपना हिसाब देख रहे हैं, इमिग्रेशन में कौन सा फ़ायदा होगा, सिटीजनशिप कैसे मिलेगा, ग्रीन कार्ड जिसको हम मजाक में ग्रीन पार्टी कहते थे, जितने ऑफिसर्स हैं उनके बेटे बेटियों के ग्रीन कार्ड उनकी politics से काफ़ी प्रभावित होती है।
ग्रीन कार्ड हाँ। <laughs>
तो ये सब चीज़ों छोड़ दीजिए।
जी।
सवाल है इंडिया राष्ट्र के तौर पे क्या उसका क्या फ़र्क पड़ेगा, बताना मुश्किल है, क्योंकि दोनों के इस वक्त रवैया करीब करीब एक ही है। यूरोपियन यूनियन और अमेरिका मिलके दुनिया का इकोनॉमिक दिशा निर्देश करेंगे और उसके मुताबिक डब्ल्यूटीओ को उन्होंने नज़रअंदाज कर दिया है और कहा कहा है कि हम जिस पर सैंक्शन लगाएँगे, क्योंकि हमारा इकोनॉमिक बोलबाला है, इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस का बोलबाला है, जैसे आपका वर्ल्ड बैंक है, आईएमएफ है, इसके साथ साथ रिजर्व करेंसी डॉलर है, इसके बाद यूरोपियन बैंक्स की बड़ी भूमिका है इस इन सब चीज़ों में।
आईएमएफ है। हम्म।
ये सब देखते हुए हम अभी भी डिटरमिन करेंगे इकोनॉमिक इकोनॉमी क्या होगा देशों का, और इसके साथ साथ जो सैंक्शंस लगा रहे रूस पे, चीन पे, ये सब देशों पे इस पे असर पड़ेगा।
लेकिन भारत ने अभी तक इन सैंक्शंस को माना नहीं है जिस तरह से अमेरिका सोच रहा था कि भारत मान लेगा। उसने एक दूसरा रास्ता लगाया, उसने न रूस से अपने रिश्ते खत्म किए, यूक्रेन से भी उसके रिश्ते हैं और चीन से भी उसने अपने रिश्ते खत्म नहीं किए हैं। तो ऐसे में अगर जो इक्वेशन बनती है, अभी मान लीजिए एक काल्पनिक सवाल, डेमोक्रेट्स की कमला हैरिस जीतती हैं, तो भारत से क्या रिश्ते और करीब होंगे या जैसे बाइडन के समय थे वैसे रहेंगे या ट्रंप के समय थे वैसे रहेंगे?
ये भविष्यवाणी करना जो बड़ा मुश्किल है, ज्योतिषी विज्ञान सीखना पड़ेगा, तो उसमें मैं नहीं जा रहा हूँ। मैं ये बता रहा बताना चाहता हूँ कि अगर हम भारतीय राष्ट्र हैं तो हमारी क्या स्टेक्स है इन चीज़ों में। तो हमारा स्टेक इस वक्त ये है कि एक सरकार वहाँ आएगा, एक प्रेसिडेंट बनेगा चार साल के लिए, उसके साथ हमारा क्या रिश्ता होना चाहिए और उस देश के साथ क्या रिश्ता होना चाहिए। और सबसे बड़ा सवाल इस पे जो है, रूस और चीन के साथ हमारा क्या संबंध रहेगा, अमेरिका के क्या साथ हम क्या संबंध रहेगा। वेस्ट एशिया की जो तेल प्रोड्यूस करते हैं वहाँ पर हमारे काफ़ी बड़े पैमाने पे एनआरआईज है, अमेरिका में कम है।
जी।
सबसे बड़ा हमारा फॉरेन एक्सचेंज एनआरआई जो भेजते हैं, अमेरिका के एनआरआई नहीं भेजते, ये यहाँ के लोग भेजते, गल्फ कंट्रीज़ भेजते हैं।
गल्फ की कंट्रीज़, हाँ।
उनका क्या होगा, ये सब हमें देखना चाहिए। उस हिसाब से मुझे नहीं लगता दोनों में बहुत बड़ा फ़र्क होगा। तो हमारा ये बात है कि रिश्ता हमारा अफ्रीका के क्या साथ क्या होगा, लैटिन अमेरिका के साथ रिश्ता क्या होगा, साउथ ईस्ट एशिया जो हमारे बगल में है उसके साथ क्या होगा, और ख़ास तौर से चीन और रूस के साथ क्या होगा, अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के साथ साथ, ये हमको बैलेंस करना पड़ेगा। और ये बात सही है कि इंडिया एक वक्त पे जो दुनिया की सप्लाई चेन में जो भार उसकी थी इस वक्त नहीं है। और इसका एक वजह ये भी है कि अमेरिका यूरोपियन यूनियन कमज़ोर हो रहे हैं, चीन की इकोनॉमी बढ़ रही है, रूस पे जो इन्होंने सोचा था ख़त्म कर देंगे उसकी इकोनॉमी, वो हुआ नहीं है। और इस पे साउथ ईस्ट एशिया जो एक इकोनॉमिक यूनियन, एक कॉमन मार्केट जो कहेंगे आरसेप के ज़रिए उनके साथ चीन की है, इस वजह से एक सप्लाई चेन जो हमारे यहाँ बांग्लादेश में भी जैसे टेक्सटाइल वगैरह ये सब जाता था, वो शिफ्ट कर रहा है साउथ ईस्ट एशिया में।
जी।
और इलेक्ट्रॉनिक्स में असेंबली चिप्स, असेंबली बोर्ड्स बनाना, बोर्ड्स बनाना, चिप बनाना तो अभी भी दोनों जगह पे नहीं है, पर चिप बनाने के बाद जो चीज़ें होती है वो साउथ ईस्ट एशिया हमसे आगे है, क्योंकि उन जगहों पे अगुवाई करना उन्होंने चीन की सप्लाई चेन के साथ मिल के पहले से कर रहे हैं।
चिप्स का पूरा, हम्म। जी।
अब अगर हम करना चाहते हैं, अमेरिका से करें, चीन के साथ करें, दोनों के साथ करें, ये हमारा चैलेंज है।
जी।
और जयशंकर जी की अगर बात सुने तो वो कह रहे हैं हम इंडिया के फेवर में हैं, हम ना रूस ना अमेरिका ना चीन के फेवर में है, हमारा तो बेसिक चीज़ है सबके साथ दोस्ती रखना।
चीन।
तो नॉन अलाइनमेंट के नेहरू की भाषा नहीं पर अपनी भाषा में वही चीज़ें बताना शुरू किए हैं।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। तो देखा आपने, अमेरिका यानी 50 राज्यों वाला यह जो देश है, यहाँ पर जो politics है वह कितनी कॉम्प्लेक्स है, किस तरह से Electoral colleges अपना रोल अदा करते हैं और किस तरह से यहाँ पर जो बड़े Electoral colleges हैं उनको जीतना आज की तारीख में भी कमला हैरिस के लिए बहुत मुश्किल है। और कमला हैरिस अगर जीत जाती हैं Electoral colleges को और 5 नवंबर को उनके पक्ष में बड़े पैमाने पर मतदान हो जाता है, तब अमेरिका की politics तो जरूर बदलेगी, क्योंकि उसे मिलेगी पहली महिला राष्ट्रपति।
पहली महिला कलर्ड राष्ट्रपति, क्योंकि वह गोरी चिट्टी स्किन वाली महिला नहीं है, लिहाजा यह तो एक बड़ी तब्दीली होगी। लेकिन क्या विश्व कूटनीति में कुछ बदलेगा, इसे लेकर आशंका जारी है, क्योंकि डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स दोनों की जो विदेश नीति है या युद्ध नीति है, इसमें बहुत अंतर नहीं होगा। लेकिन फिर भी कमला हैरिस की जीत एक बड़ा संकेत देगी देश में, यानी अमेरिका में और दुनिया में। शुक्रिया।